कुछ पंडितों ने एक इस्त्री से कहा कि तुम अपने घर में विश्णु जी की फोटो रख लो और जब भी तुम भोजन करो तो भोजन करने से पहले थाली भगवान के सामने रखना और फिर कहना विश्णु और पढ़ और फिर तुम बाद में भोजन करना उसमाई लाने क ठीक है महाराजी और जब भी तुम जल पान करो तो जल पान करने से पहले भी जो जल का गिलास है वो विश्णु जी के सामने रखना फिर कहना विश्णु अरपढ और फिर तुम जल पान करना तुम जो भी काम करो पहले विश्णु अरपढ कहना फिर कोई काम करना अब तो कि एक बार वो महिला घर का कूड़ा इखटा कर रहे थी और फेकते हुए बोली विश्नु अरपण तब ही वहां से नारज जी गुजर रहे थे नारज जी ने देखा कि ये पागल महिला कूडा फैकते हुए विश्नु अरपड बोल रही है ये कूडा विश्नु जी को अरपड कर रही है अब तो नारज जी को बड़ा क्रोध आ गया नारज जी उस व्यक्ति उस महिला के पास गए और डाटकर बोले तुम्हें शरम नहीं आती है तुम कूडा विश्नु जी को अरपड कर रही हो और जोड से एक शाटा नारज जी ने उस महिला के लगा दिया अब जैसे ही उस महिला को थपड़ पड़ा महिला थपड़ पड़ते बोली विश्नु अरपड नारज जी को और क्रोध आया कि लो ये तो थपड़ भी विश्नु जी को अरपड कर रही है नारज जी ने एक और थपड लगा दिया दूसरा थपड पड़ते ही वो औरत बोल विश्णु अरपड नारज जी को बहुत क्रोध आयो नारज जी ने मन में विचार किया लगता है यह महिला पागल है छोड़ो इसको अब नारज जी क्रोध करते वे विश्णु पूरी चले गए अब जैसे ही विश्णु पूरी आये तो देखा हमारे भगवान विश्णु क यह दौनों गालों पर उंगलियों के निशान है नारज जी के मन में बड़ा सोच हुआ और नारज जी ने पूछा प्रभू से प्रभू यह आपके गालों पर उंगलियों के निशान कैसे है प्रभू क्या बात है कुछ हुआ है क्या को बगवान विश्णु मुस्कुराए नारद जी आपके लेला वड़ी विचित रहां थपड मारो भी तुम और पूछो भी तुम नारद जी ने कहा भगवन मेरी इतनी हम्मत कहा मैं आपको कैसे थपड मार सकनाू प्रभू यह आप क्या कह रहें तो भगवान ने का नारद तुम्हें याद है वो इस्त्री जब तो थपड़ है घवान ने जब यह कहा तो नारत जी चरड़ों में गिर गे कहा प्रभू आप इतने करुणा के सागर है कि भक्तों के थपड़ भी स्विकार कर लेते हैं तो यह कहने का तात्पर मेरा आप सभी से इतना है जो लोग शिकायत करते हैं कि शिठाकुर जी हमारी प को कआइगे न बॉठाकुर जीए अषिस सुनेगी वह तो भक्तों कि थपड़ भक्तों कि गालियां तक स्विकार कर लेते हैं तो हमारा प्रेम क्यों ने स्विकार करेंगे चीठाकुजी तो बहुत करुणा के सागर है बहूत करपा के सागर है